Welcome to zero Se Genius Tak के। यदि आप रेगुलर gk gs पढ़ाई करते हैं तो आज की इस वीडियो के टोटल 25 सवालों में कम से कम 10 का राइट आंसर आपको पता होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। भारतीय संविधान का अभिभावक, अभिभावक मतलब संरक्षक कौन है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सर्वोच्च न्यायालय। Question number two, Kanha national park कहाँ स्थित है? कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा option number B, Madhya Pradesh. Question number तीन, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? बहुत ही बेसिक सवाल है और आपके एग्जाम में आता है। आंसर हो जाएगा option number A, Uttarakhand. Question number four, द्वीपों की सर्वाधिक संख्या किस महासागर में देखने को मिलती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रशांत महासागर। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से कौन एक वलित पर्वत है? निम्न में से कौन एक वलित या नवीन पर्वत है? आंसर हो जाएगा option number B, Himalaya. Question number six, pacemaker का संबंध मानव शरीर के किस अंग से है? पेसमेकर का संबंध मानव शरीर के किस अंग से है? तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हृदय। क्वेश्चन नंबर सेवन, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? सही आंसर है option number A, ampere. Question number eight, समुद्र की गहराई मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? समुद्र की गहराई मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? आंसर हो जाएगा option number A, fathometer. Question number nine, Sanchi के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? आंसर है option number B, Ashoka. Question number ten, पुस्तक का अध्ययन क्या कहलाता है?
आंसर हो जाएगा option number C, bibliography. Bibliography. Question आगे है, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? यह प्रश्न हाल ही के रेलवे एग्जाम में आया था। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना, सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह दिया गया है, निम्न में से कौन सा पशु वैदिक भारत में अश्वमेध यज्ञ से संबंधित था? बहुत ही अच्छा सवाल है। अश्वमेध यज्ञ से संबंधित पशु कौन सा था? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, घोड़ा। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से कौन सा राजा समुद्रगुप्त के दरबार में एक कवि और मंत्री थे? निम्न में से कौन सा राजा समुद्रगुप्त के दरबार में एक कवि और मंत्री थे? सही आंसर है option number B, Harisen. Question number चौदह, अपने अक्ष पर पृथ्वी एक चक्कर कितने समय में पूरा करती है? अपने अक्ष पर पृथ्वी एक चक्कर कितने समय में पूरा करती है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रावी नदी। क्वेश्चन नंबर सोलह, जवाहर सागर तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चंबल नदी। क्वेश्चन नंबर सत्रह, ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दस। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्न में से कौन उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है? निम्न में से कौन सुषमा का सबसे अच्छा सुचालक है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समुद्र का पानी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पवन की गति को किस यंत्र से मापा जाता है? पवन की गति को किस यंत्र से मापा जाता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा option number C, anemometer. Question number बीस, क्वेश्चन नंबर बीस है, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुई?
किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुई? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शेर। क्वेश्चन आगे है, गरबा किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? गरबा किस राज्य से संबंधित है? आंसर हो जाएगा option number B, Gujarat. Question number 22 है, मेंटूर बांध किस नदी पर बांधा गया है? मेंटूर बांध किस नदी पर अवस्थित है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कावेरी नदी। क्वेश्चन आगे है, सिक्किम की स्थापना कब हुई थी? यह सवाल हाल ही के रेलवे एग्जाम में आया था, सिक्किम की स्थापना। तो यहाँ पे आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 16 मई 1975 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर 24, वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व कौन है? वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व क्या है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जलवाष्प। क्वेश्चन नंबर 25, विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 24 मार्च को। आगे सवाल है, प्रोटीन किसका बना होता है? ये सवाल पिछले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिए थे। राइट आंसर है option number B, amino acid. तो आपके लिए एक सवाल है, निम्न में से कौन सर्वोत्तम विद्युत चालक है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो मिलता हूं फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।